नमस्कार मैं डॉक्टर अर्शी एकबाल अर्शी फैटलेटी और आईवेफ रिसाच इंसिट्यूट कोटा से पिछले 20 वर्षों से निसंतांता के शेत्र में कारेदतों क्या-क्या सर्विसेज उपलग्ध हैं तो यहां पे हर वो सेवा जो निसंतांतम पत्ती को चाहिए जैसे आईवेफ, आईउआई, एकसी, डोनर सर्विसेज, पीजीडी, पीजीएस, लेजर, साधहरन काउंसलिंग, इनफर्टाइल कपल काउंसल, रूटीन इंडक्शन, सब क कुछ यहां पे एक छट के नीचे अविलेबल है, और हमारा प्रयार से रहता है कि हम आपके लिए सदय कारे रत रहें और रिजल्ट दे सकें, तो दोस्तों, आज की श्रंखला में आज जो हम टॉपिक लेके आएं, बहुत जरूरी है, बहुत लोगों के फोन आते हैं, क्रितम गर्बधान यानि IUI, तो अक्सर लोग कन्फ्यूज होते हैं कि IUI या IVF क्या होता है, दोनों एक ही चीज होती हैं, तो बिल्कुल भी नहीं, IUI यानि क्रितम गर्बधान इसमें केवल शुक्राणों को बच्चदानी के अंदर दाला जाता है, और IVF यानि टेस्ट य के शुक्राणों से बच्चा बनाया जाता है, जो कि बाहर लैब में बनता है, और तीन दिन या पांच दिन का बच्चा बना के उसको हम लोग गर्बाशे में प्रत्यारोपित करते हैं, तो IVF में आपने बच्चा प्रत्यारोपित करा और IUI में आपने केवल शुक्राणों डाले हैं अब IUI के कितने प्रिकार होते हैं IUI दो प्रिकार का होता है एक होता है IUI husband और दूसरा होता है IUI donor तो IUI husband कब इस्तेमाल होता है IUI donor कब इस्तेमाल होता है IUI किन मरीजों में जरूरत है इसके बारे में हम detail बात करते हैं, तो कोई भी मरीज ये कैसे समझे के हमें IUI कराना है के IVF कराना है, कोई भी मरीज जो की infertility treatment में जा रहा है उसका induction हो चुका है 4-6 बार, induction का मतलब अंडे बनने की दवा दे चुके हैं, डॉकसर और उसके बाद भी बच्चा conceive नहीं हुआ, तो अगला चरण होता है क्रितम गर्वधान यानि IUI का, और IUI में कितनी बार कर सकते हैं, तो IUI जो कम से कम करने का आया है वो 3-4 बार maximum, जो maximum है वो 6 बार है, तो 3-4 बार अगर हम करेंगे, तो मरीजों का अक्सर सवाल होता है, कि guaranteed है, तो देखिए, इसकी guarantee नहीं होती है, और ये जो सफलता है, ये इस पर depend करती है कि आपने patient का चुनाव सही करा है, जो हाँ कारण हम, डॉक्टर ने देखा है कि ये कारण की वज़ा से करा कर, वो कारण सही है, तो definitely IUI successful होते हैं, ऐसा नहीं है कि IUI successful नहीं होते हैं, परन्तु इसकी जो success rate होती है, वो केवल 10 से 13 परसंट है, अगर आप इसमें gonadotropin या सुयां लगाते हैं, अंडे बनाने की, तो परणाम केवल 10 से 13 परसंट है, तो यहां पे patient का workup और patient चुनना, एक सबसे important चीज होती है ऐसा नहीं कि हर मरीज का उठाया और IUI कर दी, नहीं, तो अब बात करेंगे कि किन मरीजों में IUI की आविशक्ता है तो सबसे पहले उन पुर्षों में जहां पे शुक्राण बहुत कम है यानि कि oligospermia normal count होता है 15 million या 15 से जादा चाल होना चाहिए 40% तो जिन पुर्षों में count 15 million से कम है लगबग 10 के आजुवाजु है वो पुर्ष इसके लिए सई है, दूसरा जहां पे चाल बहुत कम है वो पुर्ष इस IUI के लिए, IUI husband के लिए सई है उसके बाद ऐसी महिलाएं जहां पे उनकी उमर थोड़ी जादा है 4-6 मही ने वो infertility का treatment ले चुकी हैं उसके बाद भी बच्चा नहीं लग रहा और उनमें अंडे कम है तो जो जाचे हुई fertility profile उसके बाद यह पता चलता है कि आप में अंडे कम है आपका EMH कम है आपका जो entral count है वो कम है तो आप में भी IUI करना जाइज है तो ऐसी महिला जहां अंडे कम हो ऐसी महिला जहां उनकी थोड़ी उमर जादा हो around 35 ऐसे पुरुष जहां पे शुक्राणू की मातरा कम हो तादात कम हो 15 मिलियन से कम है something दस के around है ऐसे पुरुष जहां पे चाल की कमी है ऐसी महिला या धमपत्ती जहां पे नरंतर treatment के बाद 4-6 महिने के treatment के बाद भी वो conceive नहीं कर पाए क्यूंकि ऐसी बहुत सी महिला होती है जहां पे कुछ toxins होते है जो गरभाशाय के मुख पे होते है cervix पे होते है और वहां पे वो शुक्राणू का अंदर जाने नहीं देते तो IUI होते के प्रिकार के हैं तो IUI दो प्रिकार के होते हैं एक IUI husband और एक IUI donor जो मैंने पहले वाली श्रंखिला बदे दी कि जहां पे शुक्राणू 15 मिलियन से कम हैं दस क्या रहूं तो वहां पे करा जाता है तो वो जो लोगों का होगा वो IUI husband में आता है जहां पे शुक्राणू कम हैं चाल कम है और जहां पे पतनी या कोई ऐसा फेक्टर है अब एक होता है IUI donor जहां पे जो donor sample होता है वो किसी और पुरुष का होता है जो की donor bank से आता है donor bank यानि ERT bank जो होता है जो सरकार की मानने प्राप्त bank है वहां सिर्फ पुरुष का sample आता है और आजकल कानून जो कहता है कि आपको sample ERT bank से ही लेना होता है तो बहुत सी महिला है पुरुष ये पूछते हैं कि इस व्यक्ति का educational status क्या है इस व्यक्ति का धर्म क्या है तो ये सब चीजे नहीं पता होती ERT bank से जो आता है वो केवल blood group, hair color, Indian race का या फिर skin के color और blood group पता होता है तो इस उस पे जब sample आता है आप उसी को use कर सकते हैं किसी भी IUI donor में या IVF donor cycle में तो जो donor होते हैं IUID वो केवल उन लोगों में करा जाता है जहां पे शुकरानू निल है जिन पतियों में शुकरानू निल है वहां पे IUI donor करा जाता है तो इसकी भी जो सफलता है वो केवल 10-13% है तो मैंने जो शुरू में बात बोली थी कि एक properly, judicially ढूंडा हुआ मरीज एक जिसको वाकई इन चीजों की जरूवत एक अच्छे से वर्ग डब करा हुआ पेशेंट में इन में काफी लाब होता है और यह काफी सक्सेस्फुल होते हैं तो IUI आपने करा तो यह IUI होता कैसे है बहुत सारे दमपती हैं बोलेंगे कि IUI कराना है हमें तो इसके लिए मारीज मासिक के दूसरे या तीसरे दिन आता है और उसको कुछ ओविलेजिंस दी चाते हैं जो अंडे बनने की दवा होती हैं फिर उसको ट्रैक करा जाता है अंडों को कि वो परियाप्त बढ़ रहे हैं नहीं बढ़ रहे हैं अब एक सवाल और आता है कि क्या ये IUI हर मरीज में कर सकते हैं तो इसका एक सबसे इंपॉर्टन जो चीज है ये IUI उनहीं मैलाओं में होगा जहां पे उनके ट्यूब पेटेंट हैं यानि कि ट्यूब खुले हुए यानि कि जो नाल हैं फैलो पेटेंट यूब अगर वो खुले हुए हैं तो आप IUI जरूर ट्राइक कर सकते हैं और इसकी भी सक्सेस रेट काफी अच्छी होती है अब एक और प्रमुक सवाल आता है मैलाओं का और कि कि आईयु आई के बाद हमें बेडस करना है या हमें बहुतoh师 एकक्सिदेंटरी लाइफ उस्टाइल जिना या आईयु आई के बाद हमें चलना फिरना नहीं है असपताल में बढ़ती रहना है तो बिल्कूल भी नहीं होता अगर I.O.I. हजबने तो 2 घंटे का प्रोसीजर होता है, 1.5 घंटा सैंपल बनने में लगता है, और इसके बाद तुरंथ इसको डाला जाता है सैंपल परपेर होने के बाद, और इसमें कोई दर्द नहीं होता है, एक छोटा सा कैथेटर होता है, उसके दुआरा मरीज बेहोश नहीं होता, साधा लेटा हुआ है, इसमें कोई दर्द ही नहीं है, और वो नीचे से गरभाशे में डाल दिये जाते हैं, जो सैंपल बनाया जाता है, जो की 0.5 ml होता है, उसको गरभाशे में छोड़ दिया जाता है, उसमें केवल वो आपेसिटेटेड होते हैं, यानि उनमें ताकत आ चुकी होती है, जो दवाओं के साथ, वो मीडियास के साथ जब चलाए जाते हैं, तो उनमें बहुत ताकत आ जाती है, और वो दो में जाती है तो अब जो सैंपल होता है, 0.5 ml होता है, और उसमें केवल जीवस शुक्राण होते हैं जो कि ऊपर से उठाए जाते हैं तो अब आयू आई के सैंपल बनाने का बहुत दो से तीन तरीके होते हैं वह अपॉर्डिंग टू पेशेंट करा जाता है वो डॉक्टर डिसाइड करता है तो केवल शुक्राणूओं को डाला और उसके बाद उन शुक्राणूओं क तो ट्यूब में अपने आप जाना होता है उनको स्वेम चाल आपको पहले भी मैंने बता रहा है शुक्राणूओं इस तरह से चलते हैं पूछ होती है तो वह स्वेम जाएंगे के अंदर एंटर होंगे इसलिए ट्यूब खुले होना बहुत जरूरी होता है अगर ट्यूब पहले में और लेक्चर में भी बता चुकी हूँ तो ये एक साधारण सी टेक्नीक है जिसमें मात्र दो घंटे लगते हैं और एक पीरिड में ये तैव होता है और करने के बाद मात्र 15 मिनिट आपको आप लेटे रहते हैं उसकी भी जरूरत नहीं होती और आप अपने दिन चरिया को वैसे की रख सकते हैं कोई भारी काम कोई काम करने का मना नहीं है कोई घर में नहीं बैटना पड़ता कुछ भी नहीं करना पड़ता जैसे रोज की जिंदगी होती है वैसे ही होता है और इसमें कुछ थोड़े से प्रजिस्ट्रों का सपोर्ट रहता एक आद बोल का एक तरीखा है जिससे बहुत सारे लोग conceive कर जाते हैं यागर ध्रण कर जाते हैं तो ये किताब के हिसाब से तो तीन च्छे बार करना चाहिए पर मेरा जो अपना तजिरूपा उसमें कम से कम तीन से चार बार तो करना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि पहले प्रयास में आपको सफलता ना मिले दूसमें मिल जाए तो ये एक साधारण सा कम खर्चे का बहुत अच्छा तरीखा है कि जो भी निसंतांदम परती है उनका अगर डॉक्टर से जाके मिलें तो इसकी जो प्री रिक्विजिट होती है सबसे पहली किवल कि आपके अंडे बन रहे हूं आपके ट्यूब खुले हूं और आप IUI या IUI डोनर में से कुछ सिलेक्ट कर लें और इसमें बहुत जादा परिशानी नहीं होती है तो अगर आपके कोई भी सवाल है तो नीचे लिग दीजिए और अगर आप कोई टॉपिक अच्छा लगा है तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा IUI एक बहुत इंपॉर्डन चीज़े समझने के लिए इसे क्रितम गर्बधान कहते हैं इसको IVF से मत कन्फ्यूस करिए और मुझे उमीद है कि यह आपके लिए बहुत लाबदाई टॉपिक रहा होगा आपको फिर भेट होगी नमस्का